हाय फ्रेंड्स, बहुत अच्छा टाइम चल रहा है, डिवाइन डेज हैं अभी तो, और डिवाइन डेज पे अपनी विशेस के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ करते रहना ही है हमें। और वैसे भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ दी है आप लोगों को जो आप कर रहे हैं, and this is really awesome. आज तीन ऐसे मंत्र बताने जा रही हूँ जो आपके विशेस को मैनिफेस्ट करके देगा आपको, ठीक है। और क्यों इतने कॉन्फिडेंस से कह रही हूँ? क्योंकि दिवाली का टाइम है, वाइब्रेशंस काफ़ी हाई है, मंत्र वो सेक्रेड वर्ड्स होते हैं जो बहुत पावरफुल होते हैं, और जब हम मंत्रों का जाप करते हैं किसी इंटेंशन के साथ, वो भी उस टाइम पे जब दिन ही इतने पावन हैं, तो फिर आप सोच सकते हो कि वो किस लेवल तक जा सकता है, एंड डेफिनेटली आपकी विशेष को मैनिफेस्ट करके देगा। बस विश्वास आपको रखना है, because विश्वास ही वो चीज़ है जो इन मंत्रों को जीवंत कर देती है, एक्टिवेट करती है। ओके, सो सबसे पहले अभी तक स्विच वर्ड्स हमने इंग्लिश के सुने हैं, ठीक है, बट वैदिक स्विच वर्ड्स भी होते हैं। वैदिक स्विच वर्ड्स बोलो या वेदों के वैदिक अ, कुछ Ek shabd होते हैं जिनको अगर आप बार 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 उच्चारण कर रहे हो अपने मन में, तो उनकी वाइब्रेशंस, उनकी धुन, उनकी ट्यून इतनी तेज़ होती है कि आप फिर उसके साथ कुछ भी वाइब्रेट कर रहे हो, जो भी आपके मन की इच्छा है अगर वो साथ में रख के उसको वाइब्रेट कर रहे हो तो वो हंड्रेड परसेंट पूरी होती है, ठीक है। ये पहला वर्ड जो मैं आपको देने जा रही हूँ वो है सफल प्रार्थना। इस शब्द में अपने आप में ही संपूर्णता है। सफल प्रार्थना मतलब बोलने के बाद आप अगर खुद भी बोल के देखो, सफल प्रार्थना, सफल प्रार्थना, सफल प्रार्थना, ऐसा लगेगा कि मेरी विशेष सारी पूरी हो गई है। ये शब्द ऐसा है कि जैसे ही हम बोलने लगते हैं ना, दिमाग और दिल बिल्कुल उस जोन में चला जाता है कि अ, सब कुछ सब मिल चुका है मुझे, सफल प्रार्थना, मेरी प्रार्थना पूरी हो गई है। तो जब हम ऐसा ही मन में लेके आते हैं, डाउट डेस्परेशन से दूर चले जाते हैं, तो फिर हंड्रेड परसेंट मैनिफेस्ट कर लेते हैं। इसीलिए जो वर्ड है वो है सफल प्रार्थना। अब दिवाली की रात से आप इसकी स्क्रिप्टिंग भी स्टार्ट कर सकते हो, ये आपको वहाँ पे भी हेल्प करेगा, ठीक है। इक्कीस दिन कंटिन्यूअसली आप इसकी जर्नलिंग करेंगे, अपने जर्नल में लिखना शुरू करेंगे, ब्लू कलर से या रेड कलर के पेन को इस्तेमाल करेंगे, पीरियड्स का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। सिंपल लिखोगे सफल प्रार्थना, आप हिंदी में भी लिख सकते हो, इंग्लिश में भी लिख सकते हो। बीच में एक सर्कल बनाओगे जिसमें कि अपनी Wish लिखोगे, ओके। Wish प्रेजेंट टेंस में लिखोगे क्योंकि आप लिख रहे हो यहाँ पे सफल प्रार्थना, तो रिक्वेस्ट में मत लिखना, प्रेजेंट टेंस में लिखना, और फिर इसका मैजिक आप देखना, ओके। बहुत पॉजिटिव रहना, डेस्परेट होने की ज़रूरत नहीं है। सफल प्रार्थना, सफल प्रार्थना, सफल प्रार्थना लिखना, बीच में सर्कल बनाना, अपने विशेष लिखना। सो, आप दिवाली से स्टार्ट करो, इसको कितने दिन लिखना है तो एटलीस्ट 21 डेज लिखिए आप इसको कंटिन्यूएशन में।
ओके, अच्छा, अभी मेरे पास मैंने 11 डे का टेक्निक डाला था और किसी ने मुझसे एकदम से अचानक से पूछा है कि एक दिन मिस हो गया तो क्या करें। सी, आप ऐसे अगर कोई चीज़ शुरू कर रहे हैं तो मिस ना करिए, वो बेटर है, ठीक है। बिकॉज ऐसे काम नहीं चलता कि कोई चीज़ हमने अपने मन के हिसाब से, कन्वीनियंस के हिसाब से हम कर रहे हैं। जब हम चीज़ें करते हैं, टेक्निक्स करते हैं, तो पूरे अच्छे से डेडिकेशन से करना होता है। इसमें कोई आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। सिंपल अपनी विशेज़ ही तो लिखनी थी 11 दिन, अगर उसमें भी मिस करोगे तो फिर चीज़ें ब्रेक हो जाती हैं। ओके, सो ऐसे ही मैं इसको बोल रही हूँ सफल प्रार्थना। इसको जब आप लिखना शुरू करोगे, कोई पीरियड्स का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, सो इसको 21 डे कंप्लीट करेंगे ही करेंगे आप। 21 दिन के बाद इन पेपर्स का क्या करना है, आप डिस्पोज कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको आप जला सकते हो, यूनिवर्स में रिलीज करो, पानी में बहा दो, मिट्टी में दबा दो। ओके, अच्छा, इसके अलावा दिवाली के दिन एक मंत्र का जाप आप ज़रूर करोगे जो आपकी विशेष के लिए आपको मदद करेगा। तीन ऐसे मंत्र मैंने वीडियो के शुरू में ही बोल दिया कि तीन मंत्र दूंगी जिससे आपकी विशेष पूरी होंगी। दिवाली के दिन क्योंकि हम खुद भी सेल्फ लव में हैं, सब तैयार होंगे, रेडी होंगे, पूजा करेंगे, घर पूरा रोशन है, जगमगा रहा है, साफ सुथरा है, सब जगह पॉजिटिव एनर्जी है, ठीक है, एक अलग ही खुशियां हैं, तो बहुत डिवाइन टाइम है, बहुत हाई वाइब्स में है सब, पूरा वातावरण हाई वाइब में है, तो इसको तो यूज़ करना ही है। अब आप लोग बैठ करके गणेश जी के मंत्र का, इस मंत्र का जाप करोगे। और ये जो मंत्र है ये सिंपल सा है, ओम गण गणपते सर्व कार्य सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। ओम गण गणपते सर्व कार्य सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र को जाप करोगे, 108 बार जाप करोगे, या तो आप जब शाम की पूजा हो रही है तब करिए, नहीं तो सुबह भी कर सकते हो। आप चाहो तो इसको दिवाली से शुरू कर सकते हो एक नियम की तरह, और 40 दिन इसको कंप्लीट करो अपनी विशेष के लिए। आपकी विशेष में आ रही जितनी भी रुकावटें हैं वो ज़रूर ख़त्म होंगी, क्योंकि इनके शब्द ही दर्शाते हैं वो चीज़। मेरे बोले पे मत जाइए कि मैं कह रही हूँ कि ऐसा हो जाएगा तो हो जाएगा, नहीं, इन मंत्रों के शब्द में ही लिखा हुआ है। और ये मंत्र वैदिक मंत्र हैं, और वेदों में जो लिखा हुआ है वो तो ईश्वर के शब्द हैं, तो उसको तो कोई झुटला सकता ही नहीं है। इसीलिए तो मैं इतने विश्वास के साथ बोलती हूँ कि होगा कैसे नहीं होगा, जब हमारे ईश्वर ने कहा है तो डेफिनेटली होगा। ओके, सो ये जो मंत्र है ओम गण गणपते सर्व कार्य सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा, इसके मंत्र, इसके हर शब्द में सक्सेस दिखती है मुझे। ओके, वो चीज़ दिखती है कि कैसे नहीं होगा, 100% होगा। ओके, सो प्लीज़ आप इस मंत्र का जाप करें 108 बार, गणेश जी से प्रार्थना करें, प्रार्थना करें, प्रेजेंट टेंस पास्ट टेंस नहीं, प्रार्थना रिक्वेस्ट की तरह प्रे करें, और प्रार्थना में बहुत शक्ति है, ठीक है। ये हो गया। अब जो मंत्र बता रही हूँ वो जितने भी हमारे रिलेशनशिप वाले लोग हैं उनके लिए तो ये क्या बोलूँ मैं, अमृत होने वाला है, रामबाण होने वाला है। ओके, ये सिंपल सा मंत्र है, ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः।
बस पर इस मंत्र में जो जादू है वो अभी आप समझोगे जब मैं बताऊंगी। <laughs> ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः, इसमें लक्ष्मी जी के नाम के साथ नारायण भगवान का नाम आता है, विष्णु भगवान का नाम आता है, और माँ लक्ष्मी बिना विष्णु भगवान के उनको खुशी नहीं मिलती, प्रसन्नता ही नहीं है। तो लक्ष्मी जी भी वहीं ठहरती हैं जहाँ नारायण जी हैं। ओके, सो लक्ष्मी नारायणाय नमः, जब आप इस मंत्र का जाप करते हो, ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः का जाप करते हो और अपनी किसी भी विशेष के लिए प्रार्थना करते हो, वो पूरी तो होगी ही होगी, साथ में जितने भी शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, चाहे वो स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हो, सोलमेट मैनिफेस्ट कर रहे हो, या फिर जो भी है, हाँ ठीक है, वो लोग इस मंत्र को जाप करते समय सिंपल सा एक चीज़ अपने मन में रखेंगे। और सबसे पहले उनको कमेंट में भी एक चीज़ लिखना है, ध्यान से सुनिएगा। जब भी आप लक्ष्मी नारायण का नाम लेते हो, एक सांस में ये नाम लिया जाता है, ठीक है, लक्ष्मी नारायण, बीच में कोई ब्रेक नहीं, कुछ नहीं, ठीक है, तो कपल का नाम बन जाता है। और जैसे ही आप अपने you know इस नाम का जाप शुरू करते हो, ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः, तो आप भी अपने आप को वैसा ही विजुअलाइज करोगे कि आप अपने स्पेसिफिक पर्सन के साथ जब आपका नाम लिया जाएगा तो वो भी एक ही सांस में होगा। इसलिए जितने भी लोग हैं यहाँ पे, आप सब अपने अपने स्पेसिफिक पर्सन के नाम अपने साथ, जैसे कि लक्ष्मी नारायण एक कपल का नाम बनता है, ऐसे ही का नाम अपने पर्सन के साथ एक सांस में कैसे लिया जाएगा वो आप कमेंट्स में लिखेंगे।
आप आप
क्यों बोल रही हूँ कमेंट में लिखने के लिए? क्योंकि जब आप कमेंट में लिखोगे हर कोई पढ़ेगा और जाने अनजाने में ही सही अफर्मेशन होगा, एक तरह का अफर्मेशन होगा, एक तरह की ब्लेसिंग होगी, एक तरह से दिल से निकलेगा कि वाह ये एक कपल का नाम है, ठीक है, एंड वही सब कोई वाइब्रेट करेगा, तो आपको यस उससे एक पॉजिटिविटी भी मिलेगी। इसलिए बोल रही हूँ। जैसे कि सपोज मान लो हम नाम ले लेते हैं राहुल एंड रिया, ठीक है, तो अभी इनका नाम अगर क्लब करके राहुल रिया, तो एक सांस में ले लिया हमने, बीच में कोई नहीं।
लो हम एक।
ऐसे ही अपने अपने स्पेसिफिक, और ज़्यादा कुछ मत लिखो, कमेंट्स में भी बहुत ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है, बस अपने स्पेसिफिक पर्सन के नेम, ठीक है, वो लिखो। और मैंने बहुत बार कमेंट्स में देखा है कि सब लोग मेरे लिए प्रार्थना करो, सब लोग मेरे लिए दुआ करो, प्लीज़ इस तरह से मत लिखिए, ओके। सबकी अपनी अपनी विशेज़ है, सब अपनी लाइफ में बिजी हैं। आप ब्लेसिंग्स मांग सकते हो कि प्लीज़ आप सब अपनी अपनी ब्लेसिंग्स दें मुझे, ठीक है, बट मेरे लिए प्रे करो कि मेरा स्पेसिफिक पर्सन मुझे कॉल करे, मेरे लिए ये करो, इस तरह की चीज़ें मत लिखो, ठीक है। आप लोग अपने लिए खुद अफर्मेशन दें, खुद अपने आप को ब्लेसिंग्स दें, राइट, वो आप लोगों के लिए इफेक्टिव होगा। सो दैट्स ऑल एंड यस, दिवाली का त्यौहार खुशियों से मनाइए, तैयार होइए, सेल्फ लव को सुपर हाई नोट पे रखो अपने अपने विशेस के लिए। और जो मैंने चीज़ें बताई थी कि जिस भी एंजल से, आर्क एंजल से, गॉडेस गॉडेसेस से अभी तक आपको हेल्प मिली है, उनके नाम का दिया ज़रूर जलाएंगे, यूनिवर्स को एक दिया ज़रूर अर्पित करेंगे एंड ग्रेटफुल ग्रैटिट्यूड शो करोगे, thank you बोलोगे। विशेस मैनिफेस्ट हुई है नहीं हुई है उनको छोड़ दो, बट ग्रैटिट्यूड शो करना ही करना है। Okay, so that's all, thank you.